नमस्ते फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं rose water घर में। बहुत ही आसानी से बन जाता है और जब मार्केट से ये ख़रीदने जाते हैं तो बहुत महँगा मिलता है और प्योर की शुद्धता की भी गारंटी नहीं होती। तो आज इसे हम घर पे बनाएँगे सिंपल से तरीके से और कोई भी आसानी से बना सकता है। तो इसी को बनाने की तैयारी करते हैं। तो मैंने कम से कम 35 से 40 गुलाब लिए हैं। गुलाब कई प्रकार के आते हैं, लेकिन ये देसी गुलाब लेना है। इन्हें अच्छी तरीके से दो तीन बार पानी से धो लेना है और फिर इनकी पंखुड़ियों को अलग कर लेना है और ये इसे भगोने में डाल लेते हैं। और फिर बीच में गैप देकर एक कटोरी को उल्टा करके रख देना है या कोई वजनदार वस्तु को रख सकते हैं जो हिले नहीं। तो ये मेरी कटोरी थोड़ी भारी थी तो मैंने इसके अंदर रख लिया है। और अब इसी के साइज़ का एक ऐसा बर्तन रखना है जो भगोने में आराम से आ जाए। तो मैं यहाँ पर एक छोटा सा बर्तन रखूँगी जिस, जो इस पर अच्छा अच्छी तरीके से रखा जाए। ये देखिए, ये भगोने में आराम से आ गया है। और अब इसमें पानी मैं आधा जग डालूँगी। पानी इतना डालना है कि जो हमने कटोरी रखी है ना, उस तक लेवल तक आ जाए, बस उससे ऊपर नहीं आए, नहीं तो फिर हमारी कटोरी हिलेगी तो ये बर्तन भी हिलेगा, जिससे क्योंकि नीचे से हम जब गैस को चलाएँगे तो इसमें पानी में उबाल आएगा, हल्का बर्तन होगा तो वो हिलेगा। तो मैंने भारी बर्तन रख दिया है। और अब एक ढक्कन लेना है इस तरीके का कि उसको उल्टा करके रखना है। और अब इसके ऊपर डाल देते हैं बर्फ़। बर्फ़ डाल इसलिए डाल रहे हैं कि ऊपर से तो ठंडा रहेगा और नीचे से गैस चलेगी तो भाप ज़्यादा बनेगा और ज़्यादा पानी हमारा गुलाब जल ज़्यादा तैयार होगा। तो गैस की फ्लेम को तेज़ रखना है शुरू में और फिर जब पानी में उबाल आने लग जाए तो इसको मीडियम रखना है। और इस प्रोसीजर में कम से कम आधा घंटा से 25 मिनट लगेंगे। तो जब तक हमारा गुलाब जल भी बनकर तैयार हो जाएगा और जो भगोने में हमने पानी डाला था वो भी सूख जाएगा। तो इस ढक्कन के ऊपर मैंने बर्फ़ डाल दी है और अब गैस को तेज कर दिया है। ये देखिए बर्फ़ हमारी बिल्कुल पिघल गई है। अब इसको हटा के रख लेते हैं। देखिए हमारा गुलाब जल बिल्कुल बनकर तैयार हो गया है और नीचे जो गुलाब की पंखुड़ियाँ कलरफुल थी वो भी बिल्कुल ऐसी हो गई है, देखिए। और हमारा गुलाब जल बिल्कुल तैयार हो गया है। अब इसको थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए रख देते हैं और फिर इसको डालते हैं एक खाली बोतल में। और ये जो गुलाब जल बनकर तैयार हुआ है ये बिल्कुल शुद्ध है, प्योर है। इसमें किसी तरह की मिलावट नहीं है। और मार्केट से लेके आते हैं तो उसमें प्योर की कोई गारंटी नहीं होती और बहुत महँगा आता है। और इसे हम कुछ ही समय लगाकर आराम से घर पर तैयार कर सकते हैं। तो ये देखिए मेरा गुलाब जल बिल्कुल बनकर तैयार हो गया। इसे आप बाहर रख के भी कई महीनों चला सकते हैं और अगर फ्रीज में रखेंगे तो इसे पूरे साल भर तक भी ये बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। कितने दिन तक तो आप काम ले सकते हैं। तो ये देखिए मेरा गुलाब जल बिल्कुल बनकर तैयार हो गया है। और ये हर और आप यकीन नहीं मानेंगे कि इस गुलाब की खुशबू पूरे घर में इतनी अच्छी फैली हुई है ना, पूरा घर महक रहा है इसकी खुशबू से। आपसे एक रिक्वेस्ट और है, अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती हैं, रेमेडी पसंद आती है तो कृपया मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए।